खरगोन शहर का रधर इस्तल कहे जाने वाला राधा वल्लब मार्केट एक बार फिर चोरो की निशाने पर है बीती रात अग्या चोरों ने दो दुकानों को निशाना बनाया चोरों को एक दुकान से 15,000 रुपे की नगदी हाथ लगी तो वहीं दुसरी दुकान में सामान बिख्रा कर लोड गया लगातार हो रही चोरियों से यहां के दुकानदारों में डर और दहशत का माहोल दिर्मित होने लगा है शुक्रवार को दोनों दुकानदारों ने पुलीस को शिकायत की है कोतवाली पोचे चेतन चोहान ने बताया कि न्यूरादावला मार्केट में उनकी आराज ये कश्टक्सन नाम की दुकान है सुबर दुकान पोचा तो ताला दुटावा मिला अंदर जाकर काउंटर में ड्रॉज में देखा तो पंद्रा हजार उपे की नगदी कायब थी वहीं चेतन से ने बताया कि उनकी साफा सेरवानी की दुकान है बीती रात उनकी दुकान में भी चोहर घुज गए थे उन्हें नगदी तो नहीं मिली लेकिन सारा सामान बिखरा गए थे उक्त मार्केट में आए दिन हो रही चोहरीयों से वेपाजयों में डर का माहौल व्यापत है कई बार पुलिस को शिकाज कर चुके हैं यहां रात के समय असामाज कत्वों का जमावड़ा लगा रहता है शराप पीनेवाले अंजेरा होते ही मार्केट के ओपर हिस्से की दुकानों के सामने बेढ जाते हैं बिलो रिपोर्ट खरकॉन न्यूरादवललम मार्केट आर्टी टकेज के सामने मेरी दुकान बालाजी साफा शेरवानी दुकान पर अग्यात चोरों के द्वारा चोरी का प्रयास किया गया जिसमें ताले तोड़कर अंदर घुसे और चुकी नगदी कुछ नहीं था और पूरे सामान को अस्त व्यस्त किया गया इसकी सुचना देने के लिए हम आज ठाने पर आये हैं पूरू में कई बार वहाँ पर सामाजी गटना होती है पूरू में भी ताले तूट चुके हैं कई बार ACO के पाइप भी चोरी हुए हैं और शराबियों का भी रात के 9 बज़े के बाद टाता लगा रहता है उपर के मार्गेट में नियूरादावल्लम मार्गेट में आधी डागीत के सामने है प्रथर मंजिल पर आराध्य कंट्रक्शन नाम की दुखान है उसमें जब मैं सुबह गया तो अब ताले तूटे मिले जब अंदर गया तो 15,000 तक की चोरी हो चुकी थी आर्थी डाकी के सामने है उपर पेसे नगदी जमा नगदी 15,000 रुपे ले गए चेतन सिंग चोहान हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें